Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे हेपामर्ज इंजेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये इंजेक्शन के बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर हेपामर्ज इंजेक्शन जो है वो यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके Dose के बारे में कि कितने Dose में ये हेपामर्ज इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे कि ये इंजेक्शन कैसे काम करता है, उसके Side effect and warning and contraindications के बारे में सीखेंगे सरल भाषा में। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और सीखते हैं हेपामर्ज इंजेक्शन के बारे में expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए disease and medicine related course PharmaRocks की ऐप पर, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में एक साल तक, और जहां आप सीखे अलग-अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके Dose, Side effect, warning and contraindications, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो अभी डाउनलोड कर लीजिए एप्लीकेशन PHARMAROCKS की जो एंड्रॉइड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब सीखते हैं हेपामर्ज इंजेक्शन के बारे में। तो ये इंजेक्शन ऐसे क्लास का मेडिकेशन हम कहेंगे कि जिसके अंदर एमाइनो एसिड्स जो है वो प्रेजेंट है और ये जो है वो हेल्थ एंड वेलनेस के लिए यूज़ किया जाने वाला इंजेक्शन है। तो उसके कंपोजिशन में हम देखें तो एमिनो एसिड उसके अंदर प्रेजेंट है और L ornithine and L aspartate amino acid इसके अंदर जो है वो प्रेजेंट है। उसके मैन्युफैक्चरर्स की हम बात करें तो वो है विन मेडिकेयर प्राइवेट लिमिटेड उसके मैन्युफैक्चरिंग। तो यहाँ पे लेबल देखते हैं हम। तो लेबल पे आप देखो कि यहाँ पे लिखा है कि L ornithine and L aspartate, तो उसका ये इंजेक्शन है, इन्फ्यूज़न है, और खास लिखा है कि infusion concentrate for IV slow drip infusion, मतलब कि ये इंजेक्शन कभी भी डायरेक्टली वेन में नहीं दिया जाता, प्रॉपर डाइल्यूशंस करने के बाद ही ये इंजेक्शन को दिया जाता है। तो आगे हम सीखेंगे कि किस तरह से उसके प्रॉपर डाइल्यूशंस तैयार होते हैं और कैसे आप ये इंजेक्शन को डाइल्यूट करते हैं, कौन से आईवी फ्लूइड के साथ उसको मिक्स किया जाता है, तो वो सभी चीज़ों को आगे सीखते हैं डिटेल में। तो विन मेडिकेयर प्राइवेट लिमिटेड के बारे में हम जानें तो ये एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी है और काफ़ी फास्ट ग्रोइंग फार्मास्यूटिकल कंपनी हम कह सकते हैं कि जो 1980s से जो है वो, अ, हेल्थ केयर बिजनेस के साथ जुड़े हैं। और उसका जो हेड क्वार्टर्स की हम बात करें तो न्यू दिल्ली में, कि न्यू दिल्ली में, अ, विन मेडिकेयर प्राइवेट लिमिटेड का हे-, हेड ऑफिस है। आगे मेडिकेशन के कंटेंट के बारे में सीखे तो ओ, L ornithine and L aspartate 5 milligram जितना ये इंजेक्शन के अंदर प्रेजेंट है। कि अगर आप ये इंजेक्शन पेशेंट को देते हैं तो उसके अंदर जो है वो मेडिकेशंस रहती है वो है 5 ग्राम और वाटर फॉर इंजेक्शन रहेगा क्वांटिटी सफिशिएंट के तौर पे। तो टोटल जो कंटेंट तैयार होता है वो टेन एमएल जितना रहता है और टेन एमएल के अंदर पाँच ग्राम जितना ये मेडिकेशन उसके अंदर रहता है। तो एल ऑर्निथिन और एल एस्पार्टेट की जो हम बात करें तो ये केमिकल कैसे तैयार होता है? तो जो दो एमिनो एसिड है कि ऑर्निथिन नाम का जो एमिनो एसिड है और एस्पार्टिक एसिड, तो ये दोनों के कॉम्बिनेशन से L ornithine and L aspartate जो है वो तैयार होता है। और ये बेसिकली जो लीवर रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए, जो liver disease वगैरह होते हैं उसको ठीक करने के लिए, उसको ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। तो यहाँ पे उसकी लेबल स्टडी करें तो ईच टेन एम एल के अंदर लिखा है कि L ornithine and L aspartate का मिक्सचर रहेगा पाँच ग्राम जितना। वाटर फॉर इंजेक्शन है क्वांटिटी सफिशिएंट, मतलब कि दस एम एल बनाने के लिए जो क्वांटिटी चाहिए उतना वाटर फॉर इंजेक्शन इसके लिए यूज़ किया जाए है। और प्रॉपर उसको स्टोर करना है आपको लाइट से प्रोटेक्ट करके, और टेम्परेचर जो है वो तीस डिग्री से ज़्यादा जो है वो नहीं होना चाहिए। और, और साथ ही ख़ास मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन के साथ या फिर जो मेडिकल सुपरविज़न के साथ ही ये इंजेक्शन को जो है वो यूज़ किया जाता है। उसके वर्किंग के बारे में समझे तो ये हेपामर्ज इंजेक्शन काम कैसे करता है, तो ये क्या करेगा, हमारे बॉडी के अंदर जो ऑर्निथिन एंड एस्पार्टिक एसिड का जो लेवल है वो इंक्रीज करवाता है। तो जो केमिकल है कि एल ऑर्निथिन और एल एस्पार्टेट हमारे बॉडी के अंदर जाके क्या करते हैं, ऑर्निथिन एंड एस्पार्टिक एसिड को जो है वो उनका लेवल हमारी बॉडी के अंदर इंक्रीज करते हैं, जिससे क्या करते हैं कि ये एमिनो एसिड जो टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं उनको कम करने का काम करते हैं। कि ये जो एमिनो एसिड है वो हमारी बॉडी के अंदर जाके क्या करेंगे कि जो टॉक्सिक एलिमेंट्स होते हैं, टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं, उनके लेवल को जो है वो कम करते हैं और उसमें स्पेशली जो एमोनिया होता है उसको हमारी बॉडी में से और हमारे ब्लड में से कम करने का काम करते हैं कि जिससे क्या हो गया, एक टॉक्सिक एलिमेंट्स जो है वो हमारी बॉडी में से रिमूव होते हैं, रिड्यूस होते हैं और इसी तरह से वो क्या करता है, हमारे लीवर को जो है वो प्रोटेक्ट करता है हार्मफुल केमिकल्स से। जितने भी हार्मफुल केमिकल्स हमारी बॉडी के अंदर तैयार होते हैं तो उनको रिड्यूस करने का काम करता है और स्पेशली एमोनिया को कम करता है ब्लड में से, कि जिससे लीवर जो है वो प्रॉपर प्रोटेक्ट होता है। तो इस तरह से ये क्या करता है कि जो हमारा लीवर है उसकी हेल्दीनेस इंप्रूव करता है, लीवर की जो हेल्थ है वो इम्प्रूव करने में ये इंजेक्शन जो है वो काम करते हैं। तो इस तरह से इसका वर्किंग रहता है। आगे उसके यूज़ के बारे में देखें तो कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन में ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है, तो जो liver disease जो होते हैं उसमें यूज़ किया जाता है। फिर लीवर साइरोसिस का जो प्रॉब्लम होता है उसमें भी ये इंजेक्शन जो है वो यूज़ किया जाता है। तीसरी कंडीशन हम देखें तो हिपेटाइटिस के अंदर भी ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है, जॉन्डिस के इलाज में भी यूज़ किया जाता है, लीवर के हेल्दीनेस के लिए भी ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। फिर जो जितने भी लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं, अगर किसी का लीवर डैमेज हुआ है किसी बीमारी के कारण, तो सभी कंडीशंस में ये इंजेक्शन जो है वो लीवर की हेल्थ बढ़ाने के लिए जो है वो यूज़ किया जाता है, उसके इलाज में यूज़ किया जाता है। उसके रूट के बारे में हम समझे तो ये इंजेक्शन जो है वो इंट्रावेनस रूट से दिया जाता है। तो ये खास ध्यान रखें कि जो वेन के अंदर ये इंजेक्शन जो है वो दिया जाता है प्रॉपर एक्सपर्ट्स के द्वारा, और डायल्यूशंस भी किया जाता है उसको पेशेंट को देने से पहले। तो ये खास ध्यान रखें। तो डायल्यूशंस कैसे किया जाता है और कौन से डायल्यूशंस फ्लूइड यहाँ पे यूज़ होते हैं वो हम जानते हैं। तो एक इसके अंदर एन एस यूज़ कर सकते हैं आप, जो नॉर्मल सलाइन हम कह सकते हैं कि सोडियम क्लोराइड का पॉइंट नाइन परसेंट जो सॉल्यूशन आता है कि जिसको नॉर्मल सलाइन हम कहते हैं, ये एक यूज़ किया जाता है। सेकंड डेक्सट्रोज फाइव परसेंट यूज़ किया जाता है कि जो डी फाइव डब्ल्यू जो हम कहते हैं, तो five percent dextrose in sterile water जो होता है डी फाइव डब्ल्यू के साथ भी उसको डाइल्यूट किया जाता है। और तीसरा आप आर एल के साथ भी उसको, कि जिसको रिंगर लैक्टेट जो हम कहते हैं या फिर लैक्टेटेड रिंगर सॉल्यूशन जो कहते हैं, उसके साथ भी उसको जो वो डाइल्यूट किया जाता है। डाइल्यूशंस देखिए तो कैसे डाइल्यूशंस किया जाता है, तो वो आप यहाँ पे अच्छे से समझ लीजिए कि अगर आप समझो कि सिर्फ एक एम्प्यूल यूज़ करते हैं, कि ये वाला एक एम्प्यूल यूज़ कर रहे हैं, तो एक एम्प्यूल है तो उसके साथ 10 एम एल जितना मेडिकेशन रहेगा, कि हमें पता है कि एक एम्प्यूल के अंदर 10 एम एल जितना ये फ्लूइड रहता है। तो हेपामर्ज इंजेक्शन हो गया 10 एम एल, तो उसके साथ डाइल्यूशन फ्लूइड आप यूज़ करोगे 490 एम एल के, जिससे टोटल जो है वो 500 एम एल हो जाए। तो ये खास ध्यान रखना है आपको कि 500 एम एल टोटल करने के लिए डाइल्यूशन फ्लूइड आप यूज़ करेंगे 490 एम एल। उसी तरह से समझो कि आप पेशेंट की कंडीशंस के अकॉर्डिंग टू दो एम्प्यूल यूज़ कर रहे हैं, तो उसमें 20 एम एल जितना मेडिकेशन हो गया, तो डाइल्यूशन फ्लूइड आप यूज़ करेंगे 480 एम एल जितना, सो जिससे टोटल 500 एम एल तैयार हो जाए। इसी तरह से अगर आप 30 एम एल यूज़ करते तो 470 एम एल जितना डाइल्यूशन फ्लूइड यूज़ करें, 40 एम एल है तो 460 एम एल, 50 है तो 450 एंड 60 एम एल है तो 440 एम एल जितना आप डाइल्यूशन फ्लूइड यूज़ करते हो। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो मैक्सिमम छः एम्प्यूल जो है वो मिक्स की जाती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा 60 एम एल जितना ये आपका हेपामर्ज रहेगा और 440 एम एल जितना ये डाइल्यूशन फ्लूइड। तो उससे ज़्यादा डाइल्यूशन नहीं किया जाता, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम आप छः ही एम्प्यूल जो है वो मिक्स करते हैं ये डाइल्यूशन सॉल्यूशन डाइल्यूशन फ्लूइड के साथ। तो इस तरह से टोटल 500 एम एल किया जाता है।
Dose के बारे में हम समझे तो जो रिकमेंडेड Dose है वो है कि चार एम्प्यूल जो है वो आप डेली पेशेंट को दे सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे उसके डाइल्यूशंस को मैं आपको समझा दूँ तो चार एम्प्यूल मतलब हो गया चालीस एम एल जितना, तो डाइल्यूशंस आप करेंगे उसके साथ और फोर सिक्सटी एम एल जितना जो है वो डाइल्यूशन करेंगे कि जिससे टोटल 500 सौ एम एल जितना इन्फ्यूज़न जो है वो तैयार हो जाए कि जो डाइल्यूटेड फॉर्म में रहेगा। और ये पेशेंट को स्लोली दिया जाता है, स्लोली आईवी ड्रिप से दिया जाता है। और अगर कोई सीवियर केस है तो सीवियर केसेस के अंदर ये जो इंजेक्शन की हम बात करें तो सीवियर केसेस में आप ज़्यादा से ज़्यादा आठ एम्प्यूल्स भी यूज़ कर सकते हैं। आठ एम्प्यूल्स मतलब कि मेडिकेशन हो जाएगी 80 ग्राम पर डे और मिनिमम आप 20 ग्राम्स दे सकते हैं पर डे, वो भी 24 आवर्स पे। तो अगर आप आठ जितनी एम्प्यूल यूज़ करते तो वो डिवाइडेड Dose में कर दीजिए कि दो अलग अलग टाइम पे आप यूज़ करें, वो भी ट्वेल्व आवर्स के टाइम इंटरवल के ऊपर की एक डाइल्यूशंस आपने इस तरह से बना लिया है forty plus four sixty M L. तो ये जब आप देते हैं चार एम्प्यूल वाला तो उसके एग्जैक्ट और बारह घंटे के बाद दूसरा जो है वो चालीस प्लस फोर सिक्सटी एम एल जो है वो यूज़ कर सकते हैं कि जो कुछ सीवियर केसेस में होते हैं, वरना आप एक ही बार में ये फोर्टी प्लस फोर सिक्सटी वाला डाइल्यूशन जो है वो पेशेंट को दे सकते हैं। आगे उसके इन्फ्यूज़न रेट की हम बात करते हैं, इन्फ्यूज़न रेट क्या होना चाहिए, तो इन्फ्यूज़न रेट आपको सेट करना रहता है पाँच ग्राम पर आवर, मतलब कि पेशेंट की बॉडी के अंदर हर एक घंटे पे पाँच ग्राम जितना मेडिकेशन जो है वो होना चाहिए। तो आप यहाँ पे समझो कि फोर एम्प्यूल्स आप देते हैं, ट्वेंटी ग्राम जितना है, तो वो जो ड्रिप है वो फोर आवर तक चलनी चाहिए कि एक घंटे में पाँच ग्राम जितना ड्रग, तो चार घंटे में ट्वेंटी ग्राम जितना ड्रग पेशेंट की बॉडी के अंदर एडमिनिस्टर्ड होगा। और डाइल्यूशन को जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि ज़्यादा से ज़्यादा छः एम्प्यूल ही आप मिक्स करें कि जब भी डाइल्यूशंस करते हैं पाँच सौ एम एल के अंदर, तो उसके लिए इस तरह से हो जाता है कि sixty M L plus four forty M L जो है वो डाइल्यूशन फ्लूइड लिया जाता है कि जिससे 500 एम एल का इन्फ्यूज़न तैयार हो जाए पेशेंट को ड्रिप देने के लिए। तो ये हो गए उसके Dose की स्टडी, रूट एंड डाइल्यूशंस की स्टडी। अब समझते हैं उसके Side effects. तो ये जो हेपामर्स का जो इंजेक्शन है वो जनरली सेफ माना जाता है, बहुत ही माइनर Side effects ये प्रोड्यूस करता है। तो आ, कई बार जो इंजेक्शन की जो साइट होती है वहाँ पे रिएक्शंस पेशेंट को देखने को मिलते हैं, जैसे कि अगर यहाँ पे जो है इंजेक्शन यहाँ पे इस वेन में समझो कि पेशेंट को दिया गया है, तो आप यहाँ पे देखो कि ये वाला जो पोर्शन है वहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा सूजन देखने को मिलेगी। तो कई बार पेशेंट्स क्या फील करते हैं, पेन फील करते हैं कि यहाँ पे इंजेक्शन दिया है तो उनको वहाँ पे पेन होगा, दर्द होगा।
सेकंड हम देखें तो स्वेलिंग, कि जैसे सूजन आ गई है यहाँ पे एरिया में तो सूजन देखने को मिल सकती है। तीसरा, आप जो है वो यहाँ पे रेडनेस भी देख सकते हैं कि जो रेडनेस हो गई है तो ये भी एक देखने को मिल सकते हैं। और चौथा, कुछ केसेस के अंदर वहाँ पे कुछ पेशेंट्स को इचिंग होती है, खुजली जैसा होता है, तो ये कुछ Side effects डेवलप होते हैं। दूसरे कुछ रेयर Side effects की हम बात करें तो कुछ लोगों को नोजिया वॉमिटिंग हो जा सकता है कि उल्टी हो जाती है, जी घबराता है, बेचैनी फील होती है। कुछ लोगों को डायरिया हो जाते हैं, मतलब कि दस्त जैसा फील करते हैं, फ्लैटुलेंस जैसा फील करते हैं कि जो गैस वगैरह, ब्लोटिंग जैसा होना, स्टमक में पेन मतलब कि पेट दर्द जैसा फील करते हैं, अपने लिम्स मतलब कि जो हाथ पैर वगैरह हमारे होते हैं वहाँ पे दर्द कुछ लोग महसूस करते हैं। और कुछ केसेस के अंदर ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस जो है वो डेवलप होती है उनके बॉडी के ऊपर। तो ये एलर्जिक रिएक्शंस तभी होती है कि अगर आपको एलर्जी है ये इंग्रेडिएंट्स की, कि जो हेपामर्स के अंदर यूज़ किए जो एमिनो एसिड्स है उसकी समझो कि एलर्जी है तो ये हो सकता है। तो Warnings क्या रहेगी कि अगर आपको ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस आपकी बॉडी के ऊपर डेवलप हो जाते हैं हेपामर्ज इंजेक्शन को लेने के बाद, तो तुरंत उसको लेना बंद कर दीजिए या फिर ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। सेकंड, कोई भी सीरियस Side effects डेवलप हो रही है ये इंजेक्शन को लेने के बाद तो तुरंत उसको लेना बंद कर देना चाहिए। तीसरा हम देखें तो आपको एलर्जी की हिस्ट्री है कि आप पेशेंट काउंसलिंग के दौरान डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को ज़रूर बताएं कि आपकी मेडिकल हिस्ट्री रही है एल ऑर्निथिन या फिर एल एस्पार्टेट जो कॉम्बिनेशन है उसकी, एंड ऐसे पेशेंट की जो रीनल फेलियर वाले हैं या फिर रीनल इम्पेयरमेंट मतलब कि जिनकी किडनीज वगैरह जो है वो अच्छे से काम नहीं कर रही, किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम वाले जो पेशेंट है तो उनको प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ ही ये इंजेक्शन लगाया जाता है। तो ज़रूरी से प्रॉपर पेशेंट काउंसलिंग होना चाहिए, पेशेंट के साथ बातचीत होनी चाहिए, या फिर जो भी पेशेंट को ऐसे कुछ प्रॉब्लम है तो वो ज़रूर से डॉक्टर या फार्मासिस्ट के साथ डिस्कस करें ये इंजेक्शन को लेने से पहले। प्रेगनेंसी के दौरान हम बात करें तो ये इंजेक्शन को यूज़ नहीं किया जाता, रिकमेंडेड नहीं किया जाता प्रेगनेंसी के दौरान। तो ये खास आप ध्यान रखें कि अगर आप प्रेग्नेंट है या फिर ब्रेस्ट फीडिंग पीरियड में है तो ये इंजेक्शन को कभी भी यूज़ ना करें और हमेशा प्रेगनेंसी के दौरान उसको अवॉइड करें। सेफ साइड पे रहिए और प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ ना करें। तो जैसे यहाँ पे हमने सीखा हेपामर्ज इंजेक्शन के बारे में, ऐसे ही सीखे और दवाइयों के बारे में, उनके basic use, dose, side effects, warning, contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में, वो भी सरल भाषा में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो जो एंड्रॉयड यूज़र है वो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर लीजिए, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। प्लस नाइन्टी वन जो है वो हमारा कंट्री कोड रहेगा।
तो study material, test series and video lecture के लिए डाउनलोड करें एप्लीकेशन PHARMAROCKS. LINK आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.